दोस्तों, आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए खास है जो 4000 के बजट रेंज में एक स्मार्टफोन लेना चाहते हैं। दोस्तों यार, मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बता दूं, वीडियो के एंड तक देखो आप लोग, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। देन आपको अच्छे से ऑफर बारे में बताऊंगा। तो वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस मैं बता दूं, ऐसा एक फ़ोन है जो कि गाइस लॉन्च तो हुआ था ये टेन थाउजेंड, अभी ये मिल रहा है चार हज़ार के अंडर में। फोर जी फ़ोन है दोस्तों। और वो कौन सा फ़ोन है मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे, ये नोकिया का फ़ोन है। और नोकिया का है तो बट गाइस ये फोर जी फ़ोन है एक तरह से। और गाइस ये चार हज़ार के बजट रेंज में मिल रहा है, तो बहुत ही सस्ता फ़ोन हो गया इस रेंज में। ये वीडियो उन लोगों के लिए खास क्यों है, क्योंकि गाइस जो लोग कीपैड फ़ोन करते हैं, बटन वाला फ़ोन यूज़ करते हैं, उसके लिए ये वेयर अपॉर्चुनिटी है कि गाइस वो स्मार्टफोन पे आ जाएं। इसमें जियो का सिम, हर सारे सिम इसमें फोर जी सिम वर्क करते हैं। आपके लिए बेस्ट ऑफर रहने वाले हैं। तो सारे कुछ इसमें मिलते हैं, हेडफोन जैक वगैरह सारे कुछ मिलते हैं। फाइव मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा है और रियर कैमरा तेरह मेगा पिक्सल का है। कैमरा वाइज भी गाइस बहुत ही ज़्यादा बेस्ट फोन है। तो चलिए इसके परफॉर्मेंस के बारे में बताते हैं, देन आगे बताऊंगा इसका मेन प्राइस क्या है और कहाँ से आप इसको परचेस कर सकते हो। ये आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। तो सबसे पहले इसके नाम बता देगा, नोकिया थ्री नाम से ये फ़ोन आता है, नोकिया थ्री फ़ोन है। तो ऑल ओवर गाइस इसका प्रोसेसर भी अच्छा है, three G B RAM, thirty two G B storage के साथ आता है और two G B RAM sixty G B storage के साथ ये आता है, दो वेरिएंट में आता है। तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। जब ये लॉन्च हुआ था दोस्तों तो उस टाइम में नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी दस हज़ार का फ़ोन तभी आ रहा था। बट अगर आप अभी फ्लिपकार्ट पे जाके चेकआउट करते हो तो ये पाँच हज़ार चार सौ निन्यानवे में ये अभी मिल रहा है। बट मैं बताऊँगा ये चार हज़ार में आप कैसे ले सकते हो। अभी मैंने चार हज़ार में भी एक फ़ोन मंगाया था कुछ दिन पहले, इसी कारण से मैं सोचा कि एक वीडियो बना दूँ आप लोग के लिए। आपको स्क्रीन पर साइड में एक वीडियो शो कर रहा होगा गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोन का प्राइस वगैरह सारे कुछ शो कर रहे हैं। देन यहाँ पे पाँच हज़ार चार सौ निन्यानवे यहाँ पे प्राइस शो कर रहा है और सारे कुछ यहाँ पे डिटेल में आपको समझा ही रहा हूँ और आप यहाँ पे वीडियो को एंड तक देखते रहो। अब चलिए दोस्तों मेन पॉइंट पे आते हैं, इस नोकिया का फ़ोन का दाम क्यों कम हो गया है और ये क्यों कम में मिल रहा है ये बता देता हूँ। देखिए गाइस, अगर आपको मार्केट में कहीं पे जाते हैं तो आपको नोकिया का फ़ोन अब नहीं मिलता है, क्योंकि गाइस नोकिया का फ़ोन जो है ना महंगा मिलता है। इसी कारण से सोचा कि नोकिया अपना फ़ोन को सस्ता कर दिया है। आपको जहाँ भी मार्केट में जाते हैं कोई फ़ोन परचेज करने तो सैमसंग, रियलमी, रेडमी ये सब फ़ोन मिलता है, बट नोकिया का आपको नहीं देखने के लिए मिलता है। तो इसीलिए अपना मार्केट को बढ़ाने के लिए, अपना शेयर को अच्छा करने के लिए, इसी कारण से नोकिया ने अच्छा से अच्छे फ़ोन अभी तो निकाल ही रहे हैं। बट ये दो साल पहले फ़ोन आया था, उस टाइम में ये दस हज़ार में मिल रहा था, बट अभी ये बहुत कम में मिल रहा है, सस्ता में मिल रहा है। तो आप जाके फ्लिपकार्ट पे चेकआउट कर सकते हो। और गाइस बैंक ऑफर वगैरह मिला कि ये आपको चार हज़ार में मिल जाएगा बैंक ऑफर में लगाते हो तो। मतलब कि दोस्तों फ़ोन का तो प्राइस है अभी ये चौवन सौ रुपया, ठीक है, चौवन सौ निन्यानवे रुपया। बट अगर आप फोन पे से पेमेंट करते हो, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हो जब ऑर्डर देते टाइम ही, तो आपको वहाँ पे इंस्टेंट एक हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा। इसका मतलब आपको ये पैंतालीस सौ के अंडर में मिल जाएगा। और गाइस यहाँ पे ज़्यादा ऑफर वगैरह लेते हो तो आपको अगर फ्लिपकार्ट आप ज़्यादा यूज़ करते हो तो ये आपको चार हज़ार में मिल जाएगा। इसी कारण से मैंने थंबनेल पे चार हज़ार का प्राइस रखा, बट आपको ये चालीस बयालीस सौ में ये मिल जाएगा। आई होप कि आपको ये सारे बात वीडियो एंड करने से पहले एक बात और आपको बता दूं, अभी ये फोन का प्राइस कम होने का कारण यहाँ पे फ्लिपकार्ट पे जल्दी से जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो रहा है। तो आप बारह बजे रात में चेकआउट कर लीजिएगा, बारह बजे रात में आपको ये स्टॉक में मिल जाएगा, क्योंकि हर समय ये आउट ऑफ स्टॉक मिलेगा आपको ये फ़ोन।